आदर्णिय सभापती जी मैं सबसे पहले सदन की तरफ से और मेरी तरफ से नवनेरवाचित उपस भापती शिबान हरी भाउच जी को रदय परवक बहुत बात बढ़ाई देता हमारे लिए खुशी की बात है कि स्वास्थल आप के बाद हमारे अरून जी भी आज हम सब के बीच है आज नव अगस्त हैं अगस्त क्रांथी आज हैदे के अंदोलन से जुड़ा हुआ एक महत्व पूर्ण पढ़ाव था और उस पढ़ाव में बलिया की बहुत बड़ी भूमी का थी अठारा सो सब्तावन का स्वात्म पर संग्राम से ले करके बलिया आज हादी के लर्थ क्रांथी के बिगल बजाने में जीवन नोचावर करने में अग्रिम पंक्ति में रहा था मंगल पांडे जी हो चित्तु पांडे जी हो और चंद्रसेखर जी तक की एक परंपरा और उसी कड़ी में एक थे हरिवाउश जी जन्मत हुनका हुआ जैप्रकास जी के गाउं में और आज भी उस गाउं से जुड़े हुए जैप्रकास जी के सपनों को साकार करने लिए जो ट्रस्ट चल रहा है उसके ट्रस्टी के रुपे भी काम कर रहा है हरिवाउश जी उस कलम के धनी है जिसने अपनी एक विशेश पहचान बनाई है और मेरे लिए ये भी खुछी है कि वो बनारस के विद्यारती रहे थे उनके दिक्षा दिक्षा बनारस में हुई और वहीं से अर्थसास्त्र में एमे करकर के वाए और रिजर बैंक ने उनको पसंद किया था लेकिन बाट में घर की कुछ तीतियों के कारण वो निसलाइज बैंक में काम करने नहीं और सभापति जी आपको जानकर क्या खुशी होगी कि उन्होंने बैद जीवन के दो महत्वकूर दो साल हाइदराबाद में काम किया था कभी मुंबई कभी हाइदराबाद कभी दिल्ली कभी कलकत्ता लेकिन एक चका चौंद बड़े बड़े शहर हरी बहुत जी को नहीं भाए वो कलकत्ता चले गए थे रविबार के अक्पार में काम करने के लिए और हम लोग जानते हैं अश्पी सिंग नाम बड़ाई टीवी के दुनिया में पहशान बनी थी है उनके साथ उन्होंने काम किया और एक ट्रेणी के रूप में पत्रकार के रूप में धर्मिवीर भारती जी के साथ काम किया जीवन की शुरुबार वह से की धर्मियूक के साथ जूड़ करके काम किया दिलने में चंदरसेकरजी के साथ काम किया चंदरसेकरजी के चहेते थे और पद की गरिमा और वेल्यूस के सबंद में कुछ विशेस्ता होते हैं इंसान की चंदरसेकरजी के साथ वो उस पद पर थे जहां उनको सब जानकरिया थी चंदरसेगर जी इस्थिवा देने वाले थे ये बाब उनको पहले से पता थी विस्वाय में एक अख़बार से जुड़े थे वो पत्रकारिता की दुनिया से जुड़े थे लेकिन खुद के अख़बारतों को भी भनक निया ने दी कि चंदरसेगर जी इस्थिवा देने वाले हैं उन्होंने अपने पत्की गरिमा को बनाते हूँ सिक्रेट को मेंटेन किया था अपने अख़बार में ख़ब चब जाए और ख़बार की भावाई हो जाए जोने नहीं दी थी हरी भावजी रविवार में गए बाद में तब तो साविक तो बिहार था बाद में जारखन बना और आची चले गए और प्रभात ख़बर के लिए और जब उन्होंने जोइन किया तब उसका सर्कुलेशन सिर्फ चार सो का था जीसके जीवन में इतने अउसर हो बैंक में जाए तो वहाँ उसर था प्रतिभावान विक्तित वतालेक उन्हों ने अपने आपको चार सो सर्कुलेशन वाले अख़बार के साथ अपने आपको खपा दिया चार दसक की पत्रकारिता यात्रा समर्पुत पत्रकारिता यात्रा और वो पत्रकारिता जो समाज कारण से जुड़ी हुई फिराज कारण से नहीं और मैं मानता हूँ हरिवस जी के यूग की ये सबसे बड़ा योगदान होगा कि वो समाजकारण की पत्रिकारत के पूरोगा रहे और उन्होंने राजकारण माली पत्रिकार से अपने आपको बहुत दूर रखा वे जनांदोलन के रूपता ख़बार को चलाते थे और जब परमवीर एलबर्ट एंका देश के लिए शहीद हुई थे एक बार ख़बार में खबर आई कि उनकी पत्नी भावत बेहाल जिंदगी गुजार रही बिस साल पहले की बात है हरिवांजी ने जिम्मा लिया हरिवांजी ने लोगों से धन इखटा किया और चार लाख रिफाई खटा करके उस शहीद की पत्नी को पहुँचा करके एक बार एक प्रतिश्टित व्यक्ति को नक्षवलिश्ट उठा गए हरिवांजी अपने अख़बार के जो भी स्रोत थे उनके माध्यमों से हिम्मत के साथ नक्षवलिश्ट के बेल्ट में चले गए लोगों को समझाया बुझाया आखिर कर उसे छुड़ा करके लिया आये अपनी जिन्दी दाव के लाइश्टित यहने एक ऐसा व्यक्तित वह जिसने किताबे पढ़ी भी बहुत किताबे लिखी भी बहुत और मैं समझता हूं कि अख़बार चलाना पत्रकारों से काम लेना यह तो शायद सरर रहेगा समाजकारन वाली दुनिया उसका अनुभव एक है राजकारन वाली दुनिया का अनुभव दूसरा है एक साउसत के रुप में आपने सफल कारकाल के अनुभव सबको कराया है लेकिन ज़्यादा तर यह सदन का हाल यह है कि जहां खिलाडियों से ज़्यादा एम्पायर परिशान रहते हैं और इसलिए नियमा में खेलने के लिए सबको मजबूर करना एक बहुत बड़ा काव है लेकिन हरिवहुँश जी जुरूर इस काम को पूरा करेंगे हरिवहुश जी के स्रिमती जी आशा जी वो स्वयम चंपारन से है यहने एक प्रकार से पूरा परिवार कहीं जेपी से तो कभी गांधी से और वो भी मुए पॉलिटिकल साइंस है तो उनका एकड़ामिक नॉलेज साइर अब ज्यादा आपको मजब करेगा और मुझे विश्वास है कि अब सदन का मंत्र बन जाएगा सभी हम सामसदों का हरी कुर्पा अब सब कुछ हरी भरों से और मुझे विश्वास है कि हम सभी उदर हो इदर हो सभी सामसदों पर हरी कुर्पा बनी रहेगी यह चुनाव ऐसा था जिसमें दोनों तरफ हरी थे लेकिन एक के आगे बिके था बिके हरी कोई ना बिके और इधर थे उनके पर आगे कोई बिके बिके नहीं था लेकिन मैं बिके हरी प्रशाज जी को भी लोग कंत्र की गरिमा के लिए अपनी दाईत्वों को निभाते हुए और सब क्या रहते भी परणम पता है लेकिन प्रक्रिया खरेंगे तो काफी नए लोगों किया ट्रेनिंग भी हो गई होगी वोट वोट डालने की तो मैं सदन के सभी महनुभाओं का सभी आदानिय सदस्यों का इस पूरी प्रक्रिया को बहुत उत्तम तरीके से आगे भणाने के लिए और उपसभापती जी को मुझे विश्वास है को उनका आनुभाओं उनका समाज कारण के प्रति समद्वान और हरीवन जी के एक विश तो MP कैसा होना चाहिए इसकी बड़ी मुहिम चलाई थी मैं सांता हूँ कि उनकी जो सपने हो उसको पूरा करने का एक बड़ा आफसर उनको मिला है कि हम सभी सांसदों को वो भी ट्रेनिंग आपके माध्यम से मिलेगी और जिस दसरत माजी की चर्चाज कभी-कभी हिंदुत में सुनाई देती हैं बहुत कम लोगों को मालूम होगा उस दसरत माजी की कथा को धूंध धांड करके पहली बार किसे ने प्रगिर्च किया था तो हरी मौश बाबु ने कहा था याने समाज के बिलकुं नीचे किस तरके लोगों से जुड़े हुए एक महनुभाव आज हम लोगों का मारदेशन करने वाले हैं मेरी तरफ से उनको बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत शुक्ताम लाएं